कच्छे आम और सेंजन फल्ली की सबजी कच्छे आम और सेंजन फल्ली की सबजी बनाने की विधी आम का छिलका निकाल कर इसे पीसेस में काट लेंगे इसके बाद अब पैन में ओईल अड़ करेंगे और फिर साबुद सुखा लाल मिर्च अतरक लहसन मैंगो के पीसस और फिर ठोड़ा नमक डाल कर हाम अच्छे से इसे सोटे करते हैं एक मिनित तक इसे चलाते रहें और फिर गैस ऑफ कर दें और फिर इसे हम blender में डालेंगे और फिर इसका एक बढ़िया सा paste बना लेंगे इसे pan में अब दुबारा oil आट करेंगे और फिर डालेंगे इसमें राई, curry leaves याने की कड़ी पत्ता, सेंजन फली और अब आट करेंगे थोड़ा सा हल्दी, नमक और फिर चला कर धकन लगा देंगे और फिर दो मिनट के लिए इसे slow flame पर ही इसे हम पकने देंगे और अब धकन हटा कर आट करेंगे इसमें पानी, धनिया पाउडर और दुबारा धकन के साथ इसे हम पकाएंगे कुछ देर simmer होने दें और फिर इसके बाद जब ये हमारे drumsticks करीब 50% कुक हो चुके होंगे हम इसमें आट करेंगे ये कच्चे आम का paste, थोड़ा सा पानी डाल कर थोड़ा और boil होने देंगे ताकि ये कच्चा आम जो है इसके साथ अच्छे से mix हो जाए धककर करीब 3-4 मिनट के लिए boil होने दें अब धककन खोल कर इसकी gravy हम चेक करेंगे वाउ मगर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो इसमें हम add कर लेते हैं थोड़ा सा पानी एक बार और मिला लेते हैं इसके बाद अब gas off कर देंगे और इसे अब आप चावल के साथ भर पेट खा सकते हैं और अपने परिवार वालों को भी खिला सकते हैं कर देथ भालों को